जय हिंद दोस्तों, welcome to YouTube channel of Khunga Academy. आज हमारे NDA की फर्स्ट क्लास है। हम इस क्लास के अंदर इस क्लास के अंदर कंप्लीट चैप्टर नहीं करेंगे, हम इस क्लास के अंदर वही मेन हाईलाइट टॉपिक करेंगे जहां से क्वेश्चन बनते हैं। अगर हम बात करें यूनिट एंड मेजरमेंट में से क्वेश्चन कहां से बनते हैं, तो यूनिट एंड मेजरमेंट में जो सबसे मेन और इंपॉर्टेंट जो पॉइंट रहने वाला है वो है DIMENSION FORMULA. DIMENSION FORMULA, विमाय सूत्र, विमाय सूत्र। तो आज हम सीखेंगे कि किसी भी फिजिकल क्वांटिटी, किसी भी भौतिक राशि का विमाय सूत्र कैसे निकालते हैं। अगर हमें यूनिट पता हो तो यूनिट से कैसे निकालते हैं, अगर हमें किसी फिजिकल क्वांटिटी का फॉर्मूला पता हो तो फॉर्मूले से हम कैसे उसका डायमेंशन फाइंड आउट करते हैं। तो डायमेंशन फाइंड आउट करने से पहले हमें कुछ बेसिक चीजों का पता होना चाहिए। जैसे हमें पता होना चाहिए लेंथ, लंबाई, लंबाई का एसआई मात्रक होता है मीटर और लंबाई का डायमेंशन होता है एल। ये बेसिक कौन सी चीजें हैं। जैसे लेंथ का डायमेंशन किससे लिखा जाता है, लेंथ का डायमेंशन लिखा जाता है कैपिटल एल से, और लेंथ का जो यूनिट रहता है वो होता है मीटर। लेंथ के बाद अगर मैं बात करूं मास, द्रव्यमान, तो द्रव्यमान का एसआई मात्रक होता है केजी, किलोग्राम, और इसका डायमेंशन होता है एम। डायमेंशन क्या होता है इसका, एम होता है। और थर्ड में बात करूं टाइम, समय, समय का एसआई मात्रक होता है बेटा सेकंड, और इसका डायमेंशन होता है कैपिटल टी। क्या होता है डायमेंशन, कैपिटल टी इसका डायमेंशन होता है। और अगर हम बात करें टेम्परेचर, अगर किसी फिजिकल क्वांटिटी में टेम्परेचर है, तापमान अगर आपको दिया हुआ है तो उसका डायमेंशन हो, उसका ऐसा यूनिट होता है केल्विन, और इसका डायमेंशन होगा आपका के। क्या होगा डायमेंशन, के। और अगर आपको दिया है करंट, विद्युत, विद्युत का ऐसा ही मात्रक होता है एम्पियर, और एम्पियर का डायमेंशन या तो ए होगा या आई। अगर ये पांच बेसिक चीजें हैं आपको पता है तो आप किसी भी बड़ी से बड़ी फिजिकल क्वांटिटी या किसी भी फॉर्मूले का डायमेंशन आप इजीली बना सकते हैं। तो आइए एक बार इसको वापस से रिकैप करते हैं। लेंथ का डायमेंशन होता है बेटा एल और लेंथ का यूनिट होता है मीटर। मास का डायमेंशन यूनिट होता है केजी और डायमेंशन होता है एम। टाइम का यूनिट होता है सेकंड और टाइम होता है, डायमेंशन होता है इसका टी। टेम्परेचर तापमान, तापमान का डायमेंशन होता है के और विद्युत का डायमेंशन होता है ए आई। ओके, ये बिल्कुल बेसिक चीजें हैं। आइए अब हम सीखते हैं कि इनके डायमेंशन कैसे बनाए जाते हैं। पहले बिल्कुल बेसिक, सबसे बेसिक क्या है हमारा क्षेत्रफल, एरिया। अगर मैं बोलूं कि एरिया का डायमेंशन क्या होगा, तो देखो जब भी आप किसी भी क्वांटिटी, किसी भी शेप का एरिया निकालते हो तो उसके पीछे आप एक यूनिट लिखते हो, उस यूनिट को लिखो यहां पे। तो किसी का भी एरिया है वो मीटर स्क्वायर में रिप्रेजेंट किया जाता है एसआई सिस्टम के अंदर। अगर सीजीएस में जाओगे तो वो सेंटीमीटर में डिफाइन किया जाएगा। और dimension formula always found in capital letter MLT. Dimension formula हमेशा किसमें फाउंड होता है? एमएलटी। अब बेटा एमएलटी में भी थोड़ा एक बार हम जान ले क्या क्या बताता है। एम किसको बताता है? एम बताता है मास, द्रव्यमान। एल किसको बताता है? एल बताता है लेंथ, लंबाई। और टी किसको बताता है? टाइम, समय को। यूनिट हमने रिकैप कर ली थी। मास का यूनिट केजी था, लेंथ का यूनिट मीटर था और टाइम का यूनिट सेकंड था। तो देखिए इसमें क्या होगा अब, क्या इस फॉर्मूले में केजी है यूनिट में? नहीं, तो एम की पावर लिखा जाएगा जीरो। एल लेंथ, लेंथ की यूनिट है मीटर, तो मीटर की पावर कितनी है? टू, तो एल की पावर लिखी जाएगी टू। टी, टी है समय, समय का ऐसा यूनिट होता है सेकंड के। इस फॉर्मूले में कहीं सेकंड दिखाई दिया आपको? नहीं है, तो टी की पावर भी क्या लिखी जाएगी? जीरो। तो बेटा यहां से जो डायमेंशन फॉर्मूला आपका बनेगा वो बनेगा M naught L two T naught, या फिर आप इसको लिख सकते हो L two, क्योंकि किसी भी कांस्टेंट की पावर जीरो वन होती है। तो आप इसको M naught L two T naught भी लिख सकते हो, आप इसको ओनली एल स्क्वायर भी लिख सकते हो। आई होप इसमें आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट हम ट्राई करते हैं <clears throat> वेलोसिटी, यानी कि वेग। वेलोसिटी का जो फॉर्मूला होता है वो होता है विस्थापन डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम, समय, डिस्प्लेसमेंट अपॉन टाइम। आइए अब फॉर्मूले से कैसे डायमेंशन बनाएं। देखो हमें पता है कि डिस्प्लेसमेंट एक लेंथ का फैक्टर होता है, तो लेंथ का डायमेंशन क्या बन गया, एल, और टाइम का डायमेंशन होता है टी। ये टी इधर बाय में है, जब ये ऊपर जाएगा तो इसकी पावर्स चेंज हो जाएंगी, तो लिखा जाएगा एल टी माइनस वन। तो डायमेंशन ऑफ वेलोसिटी क्या बनेगा, एल टी माइनस वन। क्या बनेगा, एल टी माइनस वन। आइए एक दो और बेसिक बनाते हैं। अगर मैं पूछूं आपसे बेटा त्वरण का क्या होगा, एसेलरेशन, एसेलरेशन का डायमेंशन क्या रहने वाला है? देखो एसेलरेशन होता है वेलोसिटी अपॉन टाइम, और वेलोसिटी का तो डायमेंशन हमने निकाला था, क्या बनेगा, L T minus one by time का डायमेंशन क्या है, टी। जब ये टी की पावर ऊपर जाएगी तो किसमें हो जाएगी, नेगेटिव में। तो क्या लिखा गया, एल टी की माइनस वन और एक और माइनस वन, तो आ जाएगा टी की माइनस टू। या फिर आप इसको लिख सकते हैं M naught L T minus two, M naught L T minus two, ये इसका डायमेंशन रहेगा। ये किसका डायमेंशन है, ये डायमेंशन एसेलरेशन का। आइए एक दो और बेसिक करेंगे। अगर बेटा आपसे पूछा जाए फोर्स, बल, फोर्स का डायमेंशन क्या रहे, फॉर्मूला क्या होता है, M A, mass into acceleration. तो मास का तो डायमेंशन हम सीख चुके हैं ना, मास का डायमेंशन होता है एम, और एसेलरेशन का डायमेंशन हमने निकालना सीखा था एल टी माइनस टू, तो इसका डायमेंशन क्या बनेगा, M L T minus two. और फोर्स का बेटा you, unit होता है न्यूटन।
क्या होता है? न्यूटन। तो जहां भी आपको यूनिट में न्यूटन दिखाई दे या कहीं भी फोर्स दिखे तो उसका डायमेंशन क्या बनेगा? M L T minus two. Okay, अगर मैं आपसे पूछूं बेटा वर्क, एनर्जी, हीट सबका सेम होगा, तो वर्क का निकाल लो, किसका निकाल लो? वर्क। वर्क का क्या बनेगा? वर्क का बनेगा फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो फोर्स का डायमेंशन तो हमने निकाला है ना अभी, क्या है? M L T minus two. और डिस्टेंस का क्या होगा? एल। ध्यान से देखो, इसकी पावर वन है, इसकी भी पावर वन है, और इनटू में हो, बेस सेम हो तो पावर्स जुड़ जाती है, तो डायमेंशन बनेगा M L two T minus two. क्या है? M L two T minus two. ये किसका डायमेंशन है? वर्क का। अगर आपको किसी का भी बेसिक डायमेंशन बनाना है तो आपको work, force, displacement, velocity, area, volume, इन सब चीजों के बेटा पांच से सात ये डायमेंशन लर्न होने चाहिए, ताकि कोई भी अगर अच्छा फॉर्मूला होगा तो इनमें यही क्वांटिटीज आपको मिलेंगी। आइए हम कुछ डिस्कस करते हैं फॉर्मूला जो पहले NDA में आए हुए हैं, पहले क्वेश्चन आए हुए हैं। NDA ये क्वेश्चन है दो हजार बीस का, बीस या इक्कीस में से एक में आया था ये, उसने दिया था। अच्छा, उसने फॉर्मूला नहीं दिया था, उसने सिर्फ डायरेक्ट पूछा था कि dimension of gravitational constant. Sorry sorry उसने क्या पूछा था? Dimension ऑफ ग्रेविटेशनल कांस्टेंट, गुरुत्वीय स्थिरांक का विमाई।
अब सबसे पहले डायमेंशन निकालने से पहले बेटा फॉर्मूला हमें पता होना चाहिए कि जिसका इसने हमसे डायमेंशन पूछा है उसका फॉर्मूला क्या होगा। तो फॉर्मूला होता है F equals to G M one M two by R square. ये है ग्रेविटेशनल फोर्स का फॉर्मूला। F मीन्स है फोर्स, G का आपको चाहिए ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का, एम वन एम टू है मास के फैक्टर और R है डिस्टेंस का फैक्टर। स्क्रीन को पॉज करके वीडियो को इसको ट्राई करो सोल्व करने का, इसका आंसर होगा क्या। फॉर्मूला है F equals to G M square करो, क्योंकि डायमेंशन में एम वन एम टू से हमें कोई मतलब नहीं है, बाय आर स्क्वायर। जिसका डायमेंशन निकालना उसको एक साइड करो, बाकी को एक साइड करो। तो इसको एक साइड करेंगे तो g इक्वल्स टू क्या आएगा, F R square by M square, क्योंकि आर इधर डिवाइड इनटू और ये इधर इनटू है तो इधर डिवाइड, तो g बचेगा हमारे पास। तो ध्यान से देखिए बेटा किसका फॉर्मूला चाहिए हमें, फोर्स हम निकाल चुके हैं M L T minus two. हमें किसका डायमेंशन चाहिए, आर, रेडियस, लेंथ, दूरी का फैक्टर, तो बनेगा L two by M, M किसका फैक्टर है, मास, तो बनेगा एम स्क्वायर। अब ध्यान से देखो ये एम नीचे से ऊपर जाएगा तो इसकी पावर पॉजिटिव से नेगेटिव हो जाएगी, तो क्या बनेगा M M minus two T minus two, एक एल ये है और एल स्क्वायर एल क्यूब, तो इसकी पावर वन है, इसकी minus two, one minus two minus one, तो डायमेंशन बनेगा M minus one L cube T minus two. This is the dimension of gravitational constant. ये किसका डायमेंशन है, ग्रेविटेशनल कांस्टेंट का। ओके, एक और ट्राई कीजिए, coefficient of viscosity, coefficient of viscosity, श्यानता का गुणांक, श्यानता का गुणांक, इसको लिखा जाता है नीटा से। इसका फॉर्मूला होता है बेटा फोर्स बटे area into length by velocity, F L by A V. F का मतलब फोर्स है, एल का मतलब लेंथ है, ए का मतलब एरिया है और वी का मतलब वेलोसिटी है। तो ट्राई करो स्क्रीन को, वीडियो को पॉज करके। अब देखो फोर्स का डायमेंशन क्या होगा, M L T minus two. Length का डायमेंशन क्या होगा, एल बाय।
एरिया का डायमेंशन क्या होगा? एल स्क्वायर, और वेलोसिटी का एल टी माइनस वन। इसको रीअरेंज कर लो एक बार। ऊपर क्या है? M L two T minus two upon L cube T minus one. ध्यान से देखो, एल की पावर इधर पॉजिटिव थ्री ऊपर जाके थ्री नेगेटिव, और पहले एल की पावर पॉजिटिव है तो two minus three minus one, और एम अकेला है तो ये बनेगा M L minus one, T की पावर यहां माइनस वन ऊपर जाके plus one, minus two plus one, तो T minus one. Dimension of viscosity क्या होगा? M L minus one T minus two. I hope आपको किसी भी फिजिकल क्वांटिटी का अगर फॉर्मूला मालूम है तो आप काफी इजीली उसका डायमेंशन फाइंड कर सकते हैं। NDA में यहां से क्वेश्चंस निकलते हैं, पहले भी आए हैं। ये दो क्वेश्चन जो मैंने आपको प्रैक्टिस करवाए हैं, ये दो क्वेश्चंस पहले NDA में पूछे जा चुके हैं। और डायमेंशन निकालने के लिए बेटा आपको बेसिक आठ से दस डायमेंशन लर्न होने चाहिए। लेंथ का क्या है, जो बेसिक मैंने पांच क्वांटिटी जी आपको लिखवाई है, इनके बारे में भी आपको पता होना चाहिए। लेंथ का क्या आएगा, मास का क्या आएगा, टाइम का क्या आएगा, ये सब। आई होप इस क्लास में आपको कुछ नया सीखने को मिला है, आपको डायमेंशन निकालने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। ऐसी ही क्लास लेने के लिए कंटिन्यूसली हम केवल एक स्पेसिफिक टॉपिक पे क्लास बनाएंगे, तो अकेडमी के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करो, बेल आइकन को दबाओ, ताकि हर एक न्यू वीडियो का अपडेट सबसे पहले आप तक पहुंच सके। जय हिंद। क्लास यहीं ओवर करते हैं आज की।